हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Maths Vatika में। दोस्तों मैं हूं Rupesh yadav और इस वीडियो में हम लोग घातांक और करनी के सबसे इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चन को देखेंगे। इससे पहले भी हमने इस तरह के वीडियोस को अपलोड किया है, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ प्ले स्टोर से Maths Vatika एप्लीकेशन को डाउनलोड करके आप हमारे साथ पेड बैच में भी जुड़ सकते हैं। वहाँ पर आपको मैथ और रीजनिंग के फाउंडेशन बैच के साथ साथ alp और टेक्नीशियन का मास्टर बैच भी मिल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं आज के क्लास को। इस तरीके से क्लासेज आपको आगे भी मिलती रहेगी। सारे टॉपिक के जो इंपॉर्टेंट टाइप के क्वेश्चंस है उसको बारी-बारी से आपको कराया जाएगा, ठीक है। देखिएगा यहाँ पे यह जो एक टाइप है घातांक और करनी का, वहाँ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका पूछा जाता है और इसके बेसिक से लेकर के जो एडवांस लेवल तक के क्वेश्चन है सारे क्वेश्चंस को देखेंगे, तो आराम से आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। देखिएगा यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है आपका रूट अंडर सोलह प्लस दो रूट उनचालीस बराबर व्हाट। अच्छा, हमें एक चीज़ पता है कि अगर किसी भी संख्या के ऊपर रूट लगा होता है तो हम लोग उसका निकालते हैं वर्गमूल। जैसे मान लीजिए कि 36 के ऊपर रूट लगा हो तो हम क्या करेंगे, 36 का वर्गमूल निकालेंगे जो कि आपका हो जाएगा 6। अगर 49 के ऊपर रूट लगा होगा तो हम क्या करेंगे, 49 का वर्गमूल निकालेंगे जिसका वैल्यू क्या हो जाएगा 7। तो रूट का मतलब होता है वर्गमूल। तो यहाँ भी हमें क्या करना है, यहाँ भी हमें इस क्वेश्चन में भी वर्गमूल करना है, लेकिन किसका वर्गमूल करना है, हमें वर्गमूल करना है 16 प्लस दो रूट उनचालीस का, क्योंकि इस पूरे व्यंजक के ऊपर रूट है तो हमें इस पूरे व्यंजक का वर्गमूल निकालना है। तो सबसे पहले हम लोग यह देखेंगे कि इस व्यंजक का वर्गमूल निकल सकता है या नहीं निकल सकता है, या कैसे पहचानेंगे। संख्याओं को देख के आप पहचान लेते हो ना, 36 को देख के पहचान लेते हो कि सर 36 का वर्गमूल निकल जाएगा 6 होगा, 49 का वर्गमूल निकल जाएगा 7 होगा, 64 का वर्गमूल निकल जाएगा 8 होगा। उसी प्रकार से अगर आपसे पूछा जाए क्या 65 का वर्गमूल निकलेगा, नहीं सर इसका वर्गमूल पूर्णांक में नहीं निकलेगा, यह तो नॉन परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। अगर हम आपसे कहें क्या 37 का वर्गमूल निकलेगा पूर्णांक में, नहीं निकल पाएगा। तो संख्याओं को देख करके जिस तरह से आप पहचान लेते हैं कि इसका वर्गमूल निकलेगा कि नहीं निकलेगा, उसी तरीके से व्यंजक को हम लोग कैसे पहचानेंगे कि इसका वर्गमूल निकलेगा कि नहीं निकलेगा। तो गौर से समझिएगा, इसका एक पहचान है कि यदि छोटका रूट के बाहर में 2 है, इसका मतलब इस पूरे व्यंजक का वर्गमूल निकल जाएगा, और अगर नहीं है इसका मतलब इस व्यंजक का वर्गमूल नहीं निकलेगा। पहचान क्या हो गया, छोटका रूट के बाहर में अगर 2 है तो इसका वर्गमूल निकल जाएगा। तो इस क्वेश्चन को गौर से देखिए, क्या छोटका रूट के बाहर में 2 है? हाँ सर, छोटका रूट के बाहर में 2 है, इसका मतलब इसका वर्गमूल निकल जाएगा। अब वर्गमूल निकल जाएगा तो कैसे निकलेगा, तो आपको क्या करना है, अपने मन से दो ऐसा संख्या सोचना है जिसको गुना करने पर 39 और जोड़ने पर 16 आ जाए।
गुना करने पर कितना? उनचालीस और जोड़ने पर सोलह आ जाए। तो सर ऐसा संख्या तो है तेरह और तीन, क्योंकि तेरह में तीन से गुना करेंगे उनचालीस और तेरह तीन होता है सोलह। तो आप इसी दोनों में से बड़का संख्या को लिखिए पहले और छोटका संख्या को लिखिए बाद में, और ताकि आपने वर्गमूल किया है इसलिए दोनों के ऊपर लगा दीजिए रूट, यानी रूट तेरह रूट तीन, बीच में प्लस है तो यहाँ दे दीजिए प्लस, यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। यानी इस व्यंजक का अगर आप वर्गमूल निकालते हैं तो वह क्या होगा आपका? रूट तेरह प्लस रूट तीन। अब इसको चेक हम कैसे करेंगे, हमें कैसे पता चलेगा कि इसका वर्गमूल जो आपने निकाला है वह सही है कि गलत? तो देखिए 36 का वर्गमूल आपने क्या निकाला? 6। आप इस 6 को वर्ग करिए फिर से कितना आ जाएगा? 36। उनचास का वर्गमूल आपने 7 निकाला, आप फिर से 7 का वर्ग करिए कितना आ जाएगा? उनचास। उसी प्रकार से देखिए इसका वर्गमूल हमने इतना निकाला, अगर आप फिर से इसका वर्ग करिएगा तो यह जो वैल्यू है वह इसके बराबर आ जाएगा। और कभी-कभी क्वेश्चन में इस तरीके का डाटा दे दे कि आपको समझ नहीं आए कि हमें इसका वर्गमूल कैसे करना है, तो आप क्या करना, इसको बाई ऑप्शन सोल्व कर लेना। जिस ऑप्शन के वर्ग करने पर वैल्यू इसके बराबर आ जाएगा वही ऑप्शन हमारा क्या होगा, वही ऑप्शन हमारा आंसर हो जाएगा। हालांकि आप बहुत आसानी से ऐसे भी अपने क्वेश्चन का आंसर निकाल सकते हैं। चलिए, हमेशा क्या ध्यान रखना है, हमेशा ध्यान रखना है कि गुना करने पर रूट के भीतर वाला वैल्यू और जोड़ने पर बाहर वाला आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर दो पर यही मेथड आप ट्राई करिए, गौर से देखिएगा क्या है। क्या छोटका रूट के बाहर में दो है? हाँ सर, छोटका रूट के बाहर में दो है, इसका मतलब इसका वर्गमूल निकलेगा। कैसे निकलेगा? दो ऐसा संख्या चुनिए जिसको गुना करने पर छप्पन और जोड़ने पर पंद्रह आ जाए। सर ऐसा संख्या तो है आठ और सात, तो बड़का को लिखिए पहले, छोटका को लिखिए बाद में। वर्गमूल निकाले हैं ना, तो दोनों के ऊपर क्या करना पड़ेगा, हमें रूट लगाना पड़ेगा, बीच में माइनस है तो माइनस लगा दीजिए। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, रूट आठ माइनस रूट सात। हम चाहे तो इसको एक स्टेप और आगे ले जा सकते हैं। रूट आठ के लिए हम क्या लिख सकते हैं, दो रूट दो लिख सकते हैं, और माइनस का रूट सात है तो माइनस रूट सात। अब यह डिपेंड करता है ऑप्शन में। ऑप्शन में अगर आपका यह यह वाला ऑप्शन है तो यह आंसर हो जाएगा, अगर यह वाला है तो यह भी हो जाएगा। यहाँ देखिए रूट आठ का मतलब क्या है, हम इसको ऐसे लिख सकते हैं ना, चार गुना दो, रूट आठ के लिए चार गुना दो और चार बाहर आ जाएगा तो दो, एक दो रूट के भीतर रह जाएगा। ठीक है, चलिए तो इन दोनों क्वेश्चन में दिक्कत नहीं होगा। और इस तरह से अब जब भी क्वेश्चन आएगा तो आप आसानी से वर्गमूल निकाल सकते हैं। हमने आपसे क्या कहा, केवल एक ही कंडीशन है, छोटका रूट के बाहर में क्या चाहिए हमें, दो। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तीन, और इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ध्यान से समझिए। अगर आप इस क्वेश्चन को समझ जाते हैं तो अब इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और इसके बाद हम आपको यह भी बताएंगे कि अब लेटेस्ट कौन से पैटर्न पे क्वेश्चन आपका इसके ऊपर आधारित पूछा जा रहा है, उसको भी हम लोग देखेंगे।
बारह प्लस छः रूट तीन, हमने आपसे क्या कहा कि भाई ऐसे व्यंजक का वर्गमूल तभी निकलेगा जब छोटका रूट के बाहर में दो रहेगा। सर इस बार तो आपका छः है, दो तो है नहीं, कैसे निकलेगा? कोई दिक्कत नहीं। समझिएगा, बारह को अपने स्थान पर रहने दीजिए, प्लस इस नंबर को ना दो के रूप में आप तोड़िए, तो छः के लिए हम क्या लिख सकते हैं, दो गुना तीन लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए तो छः के लिए दो गुना तीन और रूट तीन को आप अपने स्थान पर रहने दीजिए। इन चीज़ों को आप और फास्ट कर सकते हैं, एक ही लाइन में कर सकते हैं, लेकिन अभी आप इसको समझिए अच्छे तरीके से। आगे देख लीजिए, बारह के लिए बारह हम रहने देंगे, बाहर में हमें दो चाहिए तो दो रहने दीजिए। अब आप क्या करिए कि यह जो तीन है इसको रूट के भीतर ले जाइए, और कोई भी नंबर जब रूट के भीतर जाता है तो स्क्वायर होकर के, जैसे तीन को अगर हम रूट के फॉर्म में लिखना चाहे तो हम क्या लिखेंगे, इसके लिए रूट नौ लिखेंगे, रूट नौ का ही तो वैल्यू तीन होता है। सात के लिए लिखना पड़े तो हम क्या लिखेंगे, रूट उनचास लिखेंगे, रूट उनचास का ही मान तो सात होता है। तो कोई भी नंबर अगर रूट के भीतर जाएगा तो स्क्वायर होकर के जाएगा। तो तीन अगर रूट के भीतर जाएगा तो स्क्वायर होकर के यानी नौ, और नौ पहले से एक तीन है तो उससे गुना होगा तो नौ तिया कितना हो जाएगा, सत्ताईस। आप इस बात को ऐसे भी तो समझ सकते हैं, हम तीन के लिए लिख सकते हैं रूट नौ, और रूट नौ गुना रूट तीन क्या होगा, रूट सत्ताईस। छोटका रूट के बाहर में दो चाहिए, भीतर में कुछ भी रहे उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो दो के अलावा जो भी है उसको रूट के भीतर ले जाइए, रूट के भीतर तीन को ले जाएंगे सत्ताईस, और यहाँ से जो क्वेश्चन आपका जिस फॉर्म में आ गया है यहाँ से हमें आंसर निकालने में कोई दिक्कत नहीं होगा। देख लीजिए छोटका रूट के बाहर में क्या है, सर छोटका रूट के बाहर में दो है, निकाल लीजिए वर्गमूल। दो ऐसा संख्या चुनिए जिसको गुना करने पर सत्ताईस, जोड़ने पर बारह आ जाए। सर ऐसा नंबर है नौ और तीन, तो बड़का को लिखिए पहले और छोटका को बाद में। वर्गमूल निकाले हैं इसलिए दोनों के ऊपर क्या रहेगा, दोनों के ऊपर रूट रहेगा, बीच में प्लस है तो प्लस। यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। क्या रूट नौ का मान निकल जाएगा? हाँ सर निकल जाएगा। फिर आप लिखिए तीन प्लस रूट तीन को अपने स्थान पर रहने दीजिए, यही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो कहने का यह मतलब है कि छोटका रूट के बाहर में दो के अलावा यदि कोई दूसरा संख्या भी रहे फिर भी हम लोग इसका वर्गमूल निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे? उस नंबर को हमें ऐसे फॉर्म में तोड़ना है कि बाहर में हमें क्या मिल जाए, दो मिल जाए। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर चार। अभी जो कॉन्सेप्ट आप सीखे हैं ना, आइए उसको और क्लियर करते हैं। नंबर चार देखिए क्या है, अट्ठाईस प्लस दस रूट तीन। अट्ठाईस को आप अपने जगह पे रहने दीजिए, प्लस दस के लिए क्या लिखेंगे सर, दस के लिए हम लिखेंगे दो गुना पाँच। तो बाहर में क्या चाहिए, बाहर में तो दो ही चाहिए। पाँच को ले जाइए रूट के भीतर, तो पाँच अगर रूट के भीतर जाएगा तो पच्चीस, और पहले से तीन है तो पच्चीस तिया कितना हो जाएगा, पचहत्तर। पाँच रूट के भीतर जाएगा स्क्वायर होकर के, और पहले से तीन है तो पच्चीस गुना तीन कितना, पचहत्तर। रूट आपका है तो ये रूट लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ से वर्गमूल तो हम लोग आसानी से निकाल सकते हैं क्योंकि छोटका रूट के बाहर में तो दो आ गया।
दो ऐसा संख्या बताइए जिसको गुना करने पर पचहत्तर, जोड़ने पर अट्ठाईस, ऐसा नंबर है पच्चीस और तीन। बड़का को लिखिए पहले, छोटका को लिखिए बाद में। वर्गमूल निकाले हैं ना, दोनों के ऊपर लगा दीजिए रूट। इसके अलावा बीच में प्लस है तो प्लस। पच्चीस का वर्गमूल बोलिए क्या होगा सर, पाँच हो जाएगा। तीन का वर्गमूल तो निकलेगा नहीं तो तीन ऐसे ही रह जाएगा, यानी पाँच प्लस रूट तीन। क्वेश्चन नंबर चार का आपका यही आंसर होगा। तो चलिए अब इस तरह से कोई भी क्वेश्चन आपको मिलेगा ना, आप बहुत ही आसानी से उसका आंसर निकाल सकते हैं, अब आपको दिक्कत नहीं होगा। यहाँ एक क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर पाँच, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझिए। देखिएगा हमें क्या चाहिए यहाँ पे, हमें यहाँ पे चाहिए छोटका रूट के बाहर में दो, रूट करना है, वर्गमूल निकालना है, तीन प्लस रूट पाँच का। तो ऐसे व्यंजक का वर्गमूल तभी निकलेगा जब छोटका रूट के बाहर में दो रहे, यहाँ पे तो नहीं है तो आपको दो यहाँ पे लाना पड़ेगा। तो ऐसा करिए पूरे में दो से गुना कर लीजिए, तो तीन में दो से गुना करिएगा छः हो जाएगा, प्लस रूट पाँच में दो से गुना करिएगा दो रूट पाँच हो जाएगा। आपने क्या किया है, आपने इस पूरे में दो से गुना कर लिया है, और दो से गुना आपने इस पूरे में अपने मन से किया है, तो बस दो से आप कर लीजिए भाग। ऐसा करने से इस व्यंजक के मान में कोई अंतर नहीं आएगा, क्योंकि आपने दो से गुना किया है तो उसके बदले में दो से भाग भी कर लिया। जैसे अगर कहीं लिखा हुआ है ए प्लस बी, तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं two A plus two B, दोनों में हम कितना से गुना कर दिए, दो से गुना कर दिए, बस आप दो से भाग कर लीजिए। इसको कैलकुलेट करके देखिए, दोनों जगह दो है तो दो कॉमन ले लीजिए, क्या बचेगा यहाँ पे ए, इधर क्या बचेगा बी, बट्टा में क्या है दो, दो से दो फिर से कैंसिल हो गया, क्या है हमारे पास A plus B, A plus B था फिर से ए प्लस बी ही है। यह देखने में आपको अलग लग रहा है, इसके मान में कोई अंतर नहीं है। तो यही चीज़ यहाँ पे भी हम लोगों ने किया, हमें इस जगह पे चाहिए दो, तो ऐसा हमने किया कि सब में दो से गुना कर दिया, तो तीन दूना छः, रूट पाँच में दो से गुना करेंगे दो रूट पाँच, और चूंकि हमने इस दोनों में दो से गुना किया है इसलिए इसको बैलेंस करने के लिए दो से क्या कर लिया हमने, दो से हमने यहाँ पे भाग कर लिया। ठीक है, चलिए ऐसा हम कर सकते हैं। अब देखिए यह रूट किसके ऊपर है सर, रूट जो है ना वह ऊपर वाले के साथ भी है और नीचे वाले के साथ भी है, दोनों के ऊपर रूट है। तो दोनों के ऊपर रूट है तो हम क्या करेंगे, हम दोनों का वर्गमूल करेंगे। आइए एक स्टेप और ले लेते हैं ताकि आपको दिक्कत ना हो। हम क्या करेंगे, हम करेंगे रूट अंडर छः प्लस दो रूट पाँच, ऊपर वाला का भी रूट और इसके अलावा नीचे वाला का भी रूट, नीचे में क्या है दो, इसका भी करेंगे रूट, ऐसा लिख सकते हैं। क्योंकि कभी डाटा अगर आपका इस फॉर्म में रहे ना रूट अंडर एक्स बट्टा वाई, तो इसके लिए हम लिख सकते हैं रूट एक्स और बट्टा में क्या लिख सकते हैं और रूट वाई, ऐसा लिखा जा सकता है। तो उसी प्रकार से दोनों के ऊपर रूट है तो हम ऊपर वाले के ऊपर भी रूट और नीचे वाले के ऊपर भी रूट लगा सकते हैं। अब यहाँ देखो आप जो है क्या ऊपर वाले का इस पार्ट का वर्गमूल निकाल सकते हैं? हाँ सर निकाल सकते हैं, यहाँ पे छोटका रूट के बाहर में दो है।
हमें क्या करना पड़ेगा, दो ऐसा संख्या सोचना पड़ेगा जिसको गुना करने पर पाँच और जोड़ने पे छः। हमेशा गुना करने पर रूट के भीतर वाला, तो गुना करने पर पाँच जोड़ने पे छः, तो ऐसा नंबर है पाँच और एक। बड़का को पहले छोटका को बाद में, वर्गमूल किए हैं इसलिए दोनों के ऊपर लगाइए रूट, बीच में प्लस है तो प्लस, यह वैल्यू किसका हो गया, ऊपर वाले का। तो ऊपर वाले का हमने यहाँ वर्गमूल निकाल लिया। क्या दो का वर्गमूल निकलेगा? नहीं निकलेगा, तो इसको अपने जगह पे रहने दीजिए। अब हमें एक चीज़ आप बताइए कि यह जो आपका रूट दो है वह किसके बट्टा में है? सर दोनों के बट्टा में है। तो जब आप रूट पाँच में रूट दो से भाग करिएगा तो क्या इसके लिए हम रूट अंडर पाँच बट्टा दो नहीं लिख सकते हैं? लिखा जा सकता है सर, रूट पाँच बट्टा रूट दो यानी रूट अंडर पाँच बट्टा दो प्लस उसी प्रकार से रूट एक बट्टा रूट दो के लिए हम क्या लिख सकते हैं, रूट अंडर एक बट्टा दो लिख सकते हैं। यही हमारा इस क्वेश्चन का क्या होगा, सही आंसर होगा। रूट दो तो दोनों के बट्टा में है, तो हम दोनों में रूट दो से भाग करेंगे तो जब रूट पाँच में रूट दो से भाग करेंगे तो रूट पाँच बट्टा दो हो जाएगा, और जब हम रूट एक में रूट दो से भाग करेंगे तो यह रूट एक बट्टा रूट रूट अंडर एक बट्टा दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर पाँच का आपका यह वाला आंसर हो गया। आगे बढ़िए, अगला क्वेश्चन देखिए नंबर छः। अब इस तरीके से भी क्वेश्चंस आपसे पूछे जा रहे हैं, ध्यान से समझिएगा क्या है यहाँ पे मामला। यहाँ पे बोला है क्वेश्चन में a plus b root two का स्क्वायर बराबर उन्नीस प्लस छः रूट दो है, तो इसके बेसिस पर आप बताइए कि ए और बी का मान क्या होगा, यानी हमें बताना है इस क्वेश्चन में ए और बी का वैल्यू इन डाटा के आधार पे। सबसे पहला चीज, बाईं ओर स्क्वायर है, बाईं ओर क्या है, स्क्वायर है। अगर इसको हटाते हैं तो दाईं ओर वाले का क्या हो जाएगा, दाईं ओर वाले का रूट हो जाएगा, यानी रूट किसका होगा, रूट हो जाएगा आपका उन्नीस प्लस छः रूट दो का होगा। इसका क्या हो जाएगा, इसका रूट हो जाएगा। इसका रूट क्यों होगा, क्योंकि हम इस तरफ से स्क्वायर हटा रहे हैं। तो इधर हमारे पास क्या बचेगा, अब इधर हमारे पास होगा a plus b root two, a plus b root two, क्योंकि इसके ऊपर से हमने स्क्वायर हटाया है इसी वजह से इधर आपका रूट हो गया। यह बात आप अच्छी तरह से जानते हैं। एक्स स्क्वायर का वैल्यू अगर सात है तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटाइएगा इधर रूट हो जाएगा, यानी रूट सात हो जाएगा। बाईं ओर से स्क्वायर हटाएंगे दाईं ओर वाले का रूट हो जाएगा। अब आप क्या करिए, अब आप रूट निकाल लीजिए इसका। ठीक है, क्या करना है आपको, इस वैल्यू का रूट निकालना है। तो आइए रूट यहाँ पे हम लोग निकालते हैं। रूट इसका करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे हमें चाहिए दो, तो छः को आप तोड़ लीजिएगा दो के रूप में, दो को दो तो हमें चाहिए ही, उन्नीस को अपने जगह पे रहने दीजिए, प्लस दो को यहाँ छोड़िए, बाकी तीन को रूट के भीतर ले जाइएगा तो नौ, और नौ दूना कितना हो जाएगा अट्ठारह। यह कॉन्सेप्ट तो आप पीछे से देखते आ रहे हैं। अब आगे चलिए, रूट इसके ऊपर है तो रूट लगा दीजिए।
अब वर्गमूल इसका ये कर लेते हैं, गुना पर छोटका रूट के बाहर में दो आ गया, देख लो आप, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दो है, तो वर्गमूल निकल सकता है। कैसे निकलेगा? दो ऐसा संख्या चुनिए जिसको गुना करने पर अट्ठारह जोड़ने पर उन्नीस, गुना करने पर अट्ठारह जोड़ने पर उन्नीस, तो ऐसा नंबर है अट्ठारह और एक, बड़का को पहले छोटका को बाद में, चूंकि दोनों का वर्गमूल निकाले हैं इसलिए दोनों के ऊपर क्या रहेगा, रूट रहेगा, बीच में प्लस है तो प्लस, यानी इधर वाला का मान इतना आ गया। और इस तरफ हमारे पास क्या है, इस तरफ हमारे पास है ए प्लस बी रूट दो। अब हम क्वेश्चन को क्या करेंगे, गौर से समझिएगा, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। इधर हमारे पास है a plus B root two, हम इधर जो रूट वाला वैल्यू है ना उसको बाद में लिखेंगे, क्योंकि इसमें देखिए रूट वाला वैल्यू क्या है, क्या है बाद में है तो बाद में लिखते हैं। पहले हम क्या लिखेंगे, पहले हम लिखेंगे रूट वन, तो रूट वन का मान क्या हो जाएगा वन प्लस अट्ठारह नौ गुना दो, तो नौ का वर्गमूल तीन, तो तीन रूट दो, ऐसा लिख सकते हैं ना, कोई दिक्कत नहीं ना है। देखिए तीन रूट दो प्लस वन या वन प्लस तीन रूट दो, दोनों का मतलब सेम ही होगा। हम ए प्लस बी लिखे या बी प्लस ए लिखे, इससे मान में कोई अंतर नहीं आएगा। हम इसको ऐसा इसलिए लिख रहे हैं क्योंकि देखिए इसमें इसमें रूट दो वाला बाद में है तो इधर भी रूट दो वाला बस बाद में लिख रहे हैं। अब हम एल एच एस और आर एच एस का कंपैरिजन करेंगे और अपना वैल्यू निकालेंगे। गौर से देखिए ए के स्थान पर क्या है एक, तो ए का मान हो जाएगा एक, प्लस के स्थान पर क्या है प्लस, रूट दो के स्थान पर क्या है आपका रूट दो, देख लीजिए बी के स्थान पर क्या है तीन, तो बी का वैल्यू क्या हो जाएगा तीन, यानी कंपेयर करके अपना वैल्यू निकालेंगे। देखिएगा जिसके साथ रूट दो है उसका रूट दो वाले के साथ ही कंपैरिजन करेंगे, बी रूट दो तीन रूट दो, यानी यहाँ पे देखिए बी के स्थान पर क्या है तीन और ए के स्थान पर क्या है एक, तो ए का मान हो जाएगा आपका एक और बी का मान आपका हो जाएगा तीन। तो यह था आपका आज का आखिरी क्वेश्चन। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि यह कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा, और हाँ अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, इसके अलावा लाइक और शेयर करते रहिएगा। यह सीरीज अब आपका जारी रहेगा, इस तरह से वीडियोस आपको मिलता रहेगा। चलिए तो जुड़े रहिए Maths Vatika के साथ, और साथ ही साथ Maths Vatika एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करिए, वहाँ भी हमारी कोर्सेज चल रही है। चलिए तो मिलते हैं अब अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।